जैहन दोस्तो, स्वागत है आपका SSB Crack Exams में आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे लेडी ओफिसर रिग्जिन शुरॉल के बारे में जो बनी है लद्दाक की पहली महिला ओफिसर 29 अक्टूबर सन 2022 को Officers Training Academy से पास आउट होके माम रिग्जिन ने ना सिर्फ लद्दाक बलकि पूरे देश का नाम उचा कर दिया एक इंटर्व्यू में उन्होंने बताया कि उनकी जर्णी तब से शुरू हो गई थी जब से उन्होंने ये तै कि वो इस organization का हिस्सा बनना चाहती है जिसमें उनके पती ने कई साल service दी है वो हमेशा से अफसर बनना चाहते थे इसलिए माम रिग्जिन ने ये तै कि जो भी उनके बच्चे हुए साल है वो इस organization को देना चाहती है My journey starts from the day I have decided that I have to join this institution I have to join this beautiful organization in which my husband has served for so many years and it was his dream to become an officer so I decided that I will join this organization and serve my remaining years and my journey starts with the OTA on 12th December 2021 and since then this 11th months have been very rigorous training and more than training it was difficult for me to stay away from my only child 12 December 2021 से उनका OTA का सफर शुरू हो गया था और 11 महीने की कड़ी ट्रेनिंग के बाद उन्हें ये मुकाम हासल हुआ है उन्होंने बताया कि इस ट्रेनिंग से मुश्कल था उनके लिए अपने बेटे से दूर रहना यूकि वो उसके परवरिश के 11 महीने उस बच्चे से दूर रही है पर अब उन्हें विश्वास है कि उनकी बेटे को भी आगे चलके अपनी मापर फक्र होगा एक इंटर्व्यू में माम ने बताया कि सर रिग्जन केंडल तीन लद्दाग स्काउट्स में राइफल मान थे और ड्यूटी के दौरान एक घटना में उनकी मृत्ति हो गई और इसके बाद माम रिग्जन चुरॉल ने सेना में पहली महिला अफसर बन कर पुरे लद्दाग का सर शान से उचा कर दिया है वो आगे के साल एक होनार अफसर बन इस और आगे आने वाली जनेरेशन को प्रेरित भी करेंगी उमीद करते हैं कि आप इनकी कहानी से जरूर पेरित हुए होंगे ऐसे वीडियोस के लिए बने रही है हमारे साथ और सब्सक्राइब कीजे हमारे चानल SSB Crack Exams को मिलते हैं अगली वीडियो में चेहिंद अगर आप एक defense aspirant है और SSB interview, NDA, CDS, FCAT जैसे exams के लिए प्रेपेर कर रहे हैं तो आप SSB Crack Exams के course को चेक करना ना भूलें आप हमारी learning application को Google Play Store से भी डाउनलोड कर सकते हैं